नमस्कार मैं हूँ उमाश्री आप सब का बहुत स्वागत करती हूँ आज का वीडियो बहुत ही खास है आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि महिलाओं को अगर अपने कल्यान की काम ना है तो उनको ये पदार्त भूल कर भी नहीं खाने चाहिए और क्या ऐसी चीजें हैं जिनको खाने से उनका भग्योदे होता है और घर का नसीब बिचागरत होता है ये जो चीजे खाने वाली है महिलाओं को सुबह सुबह खालेने चाहिए ऐसा करने से धन संपता का घर में वास होता है पती की बरकत होती है संतान का मन पड़ाई में लगता है कुल मिला के घर म संपूर्ण सुख साधन उपस्तित हो जाते हैं और पुर्शोरतम मास में भी आप ये काम प्रालम कर सकते हैं तो आईए जानते हैं वो चीज़ कौन सी है जिन महिलाओं को अचानक से घर में तरह तरह की दिक्कत होती है घर में तनाव रहता है उनको डिप्रेशन टैंशन रहती है या उनके कोई भी काम बनते नहीं है उनको मान सम्मान नहीं मिलता प्रतिष्ठा नहीं मिलती हमेशा पाई पाई को मौताज रहती है घर में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है पैसे की तो वो बैंगन को खाना छोड़ दें और कोई भी काली डाल होती न उड़त की डाल है ये सब चीज़ें वो खाना कुछ समय के लिए छोड़ दें तो उनके घर में सभी तरह के सुख उपस्तित होने लगेंगे अब खाना क्या है सुबह सुबह अगर कोई महिला खाली पेट तीन दाने चने की डाल के खा लेती है तो उसका भाग्योदय होता है और उसके घर में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होती है इसके लावा दूसरी चीज़ है केसर की पत्ति हलाकि केसर गर्मी करती है इसलिए उसक घर का नाम चमकने लगेगा इसके अलावा और जो तीसरी चीज़ है वो है हल्दी हल्दी को अगर आप गरम पानी में घोल कर थोड़ा सा उसका सेवन सुबह उठते खाली पेट करती है तो उससे भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है किसी भी एक चीज का चैयन कर सकते हैं सभी चीजों का सेवन करने की आवश्यक्ता नहीं है अधिक मात्रा में आप पीले फ्रूर्स खाएं उससे आपको बहुत ही ज़्यादा होगा गुरुवार को महिला उनको केला नहीं खाना चाहिए क्योंकि केले की पेड़की उस दिन पूचा होती है केले का सेवन अगर आप गुरुवार को नहीं करेंगे तो कोई फरक नहीं पड़ेगा एक दिन छोड़ दीजे उसको लेकिन केले का दान उस दिन करना आपके लिए बहुत ही ज्यादा बढ़ी है इसके अलावा केले का जूस निकालके या केले का शेक निकालकर और रातरी को सोने से पहल एक चमच उसको अगर आप पी लेते हो तो भी आपकी किसमत जगने लग जाएगी